Hello friends, welcome to the video. मैं अनुभव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में। और आज हम बात करने जा रहे हैं Renault Kwid के बारे में। जी हाँ, Renault Kwid की बात करेंगे, इसकी बी एस सिक्स वेरिएंट की बात हम लोग करेंगे और उसके बाद से इसकी कौन सी वेरिएंट आपके लिए बेस्ट है, कौन सी मॉडल आपके लिए बेस्ट है, ये सारी चीज़ों की बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं। So before we going to start the video, make sure you have to subscribe this channel and press the bell icon for never miss an any update of this channel. So let's start the video. So सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसका जो 0.8 लीटर वाला इंजन है उसको बिल्कुल भी कंसीडर मत कीजिएगा, क्योंकि 0.8 लीटर का इंजन लेना इस समय कोई वैल्यू नहीं करता है मेरे अकॉर्डिंग। परफॉर्मेंस तो वो देगा, मतलब थोड़ा फ्यूल इफिशियंट रहेगा, लेकिन आपको ड्राइव करने में उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आने वाला है। जब आप चार लोगों को बैठा करके चलाएंगे तो चलने को तो चल जाएगी, लेकिन वो जो पावर होता है वो आपको नहीं अच्छा मिलेगा, क्योंकि मैंने 0.8 लीटर की कार ड्राइव की है, वो मज़ा नहीं आता है। तो मिनिमम अगर आप कार ले रहे हैं तो वन लीटर इंजन से स्टार्ट करना चाहिए। और इसका भी यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ वो क्विड क्लाइंबर वन लीटर की बात कर रहा हूँ। वन लीटर इंजन जो है वो आपके लिए बेस्ट होने वाली है। सो, सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं इसके एक्सटीरियर से। तो एक्सटीरियर में आपको adjustable headlight, halogen headlamp, LED DRL और उसके बाद से एलईडी टेल लैम्प। और इसके बाद से इसके डिजाइन की बात करने अगर हम लोग, तो डिजाइन जो है इसका फ्रंट से कई लोगों को पसंद आता है और कई लोगों को नहीं पसंद आता है। सो, मुझे भी मतलब उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता क्योंकि इसका जो फ्रंट में है इतना ज़्यादा मतलब बल्कि दे दिया है, ऐसा लगता है कि एसयूवी का है, बट फिर भी मतलब कि बम्पर में लाइटिंग दी है, कोई बात नहीं, लेकिन कलर कॉन्ट्रैक्शन जो है, कलर ज़्यादा ही कुछ चेंज कर दिया गया है, तो उसे इसका जो बम्पर है वो मुझे नहीं पसंद आता है। यहाँ पे आपका अलग ओपिनियन हो सकता है, हो सकता है आपको पसंद आए, लेकिन इसका जो बम्पर का डिजाइन है वो मुझे नहीं पसंद आता है। सो, चलिए बात कर लेते हैं एक्सटीरियर में और क्या क्या फीचर्स ऑन ऑफर है। तो एक्सटीरियर में आपको 14 इंचेस के एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाएंगे जो कि सुंदर लगते हैं, और उसके बाद से आपको रूफ रेल्स और manually adjustable rear view mirror वगैरह देखने को मिल जाएगा। सो, बाहर से तो ये ठीक ठाक लगती है, एवरेज लगती है, अपने प्राइस के अकॉर्डिंग अच्छे फीचर्स भी ऑफर करती है। सो, आगे बढ़ते बात कर लेते हैं हम लोग इसके इंटीरियर की। तो इंटीरियर में इसके बहुत सारे फीचर्स ऑन ऑफर पे हैं जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है इसका इंटीरियर। सो इंटीरियर में जो है इसके आपको टच स्क्रीन देखने को मिलने वाला है जो कि सारे कनेक्टेड फीचर्स के साथ में आता है, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth connectivity वगैरह के। और एमआईडी में आपको इलेक्ट्रॉनिक मल्टी ट्रिप मीटर, टेकोमीटर और इसके बाद से आपको distance to empty, average fuel consumption, trip वगैरह आपको एमआईडी में भी देखने को मिल जाएगा। और आपको डिजिटल क्लॉक, डिजिटल ओडोमीटर और उसके बाद से power steering, power window front and rear, AC, heater, low fuel warning light, accessory power outlet, rear seat head rest और आर्म रेस्ट, और उसके बाद से कप होल्डर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाएगा, seat lumbar support, keyless entry और उसके बाद से वॉइस कंट्रोल और यूएसबी चार्जिंग वगैरह का आपको देखने को मिल ही जाएगा। और आपको इसमें लेन चेंज इंडिकेटर वगैरह भी देखने को मिल जाएगा।
सो इंटीरियर में ये काफ़ी अच्छे फीचर्स ऑफर करती है। इसके प्राइस पॉइंट के हिसाब से ये बहुत अच्छे फीचर्स के साथ में आती है। बस इसका जो टच स्क्रीन है वो थोड़ा सा लैगी है, मतलब कि थोड़ा बहुत लैग करता है, जो कि आई होप रेनॉल्ट जो है वो जल्दी ही ठीक कर ले। और इसके बाद से कोई भी इंटीरियर में कंप्लेन नहीं है, इंटीरियर अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से बहुत सारे फीचर्स के साथ में आता है। सो चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं हम लोग इसकी। तो आपको वन लीटर का इंजन देखने को मिलता है जो कि पावर जनरेट करता है अराउंड 67 bhp 5500 RPM के साथ में, और टॉर्क जो है इसका वो 91 NM 4250 RPM के साथ में देखने को मिल जाता है। और फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको इसमें देखने को मिलता है। कंपनी जो इसका माइलेज क्लेम करती है वो 23.01 का है, बट ये अराउंड 20 के आसपास आपको हाईवे पे माइलेज निकाल के दे देगी और 18-19 के आसपास आपको ये सिटी में माइलेज निकाल के आराम से दे देगी। तो माइलेज वगैरह के मामले में कोई भी कंप्लेंट नहीं है, माइलेज वगैरह ये काफ़ी अच्छा निकालती है। और इसके फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा, रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छा चीज़ है। और आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं हम लोग इसके सेफ्टी की। तो सेफ्टी में आपको dual air bag, ABS, EBD और उसके बाद से rear camera, rear parking sensor, navigation system और central locking, power door lock, child safety lock, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, centrally mounted fuel tank, adjustable आपको सीट्स वगैरह देखने को मिलेगा ही, इंजन इमोबिलाइजर जैसा कि मैंने पहले बताया, crash sensor, centrally mounted fuel tank और उसके बाद से engine check warning, speed alert warning और एंटी थेफ्ट डिवाइस। सो ये तो बात हो गई सेफ्टी के बारे में, और सेफ्टी में आप देख सकते हैं बहुत सारे फीचर्स ऑन ऑफर हैं। सो क्या ये वैल्यू रखता है कि नहीं? तो यहाँ पे ये मैटर नहीं रखता अगर आपके कार की बिल्ड क्वालिटी नहीं सही है, और क्विड की जो बिल्ड क्वालिटी है वो सही नहीं है। यहाँ पे ये मुझे कंप्लेन रहती है लगभग इस रेंज के हर कंपनी से कि बिल्ड क्वालिटी थोड़ा सा सही दें, जैसे कि टाटा देती है। टाटा की टियागो जो है वो बहुत ही बेस्ट कार है, इसीलिए मैं कहता हूँ कि थोड़ा सा प्राइस आगे बढ़ के टियागो पे प्रीफर कर लीजिए, क्योंकि टियागो जो है सेफ्टी के साथ साथ फीचर्स भी ऑफर करते हैं। थोड़ा फीचर्स आपको कम देखने को मिलेंगे, लेकिन सेफ्टी के मामले में कोई भी तुलना नहीं है। सेफ्टी देना है तो देना है, जो कि बहुत अच्छी बात है। सो, यहाँ पे हर कंपनीज को देखना चाहिए और सेफ्टी में इंप्रूवमेंट करना चाहिए, क्योंकि बस सारे सेफ्टी फीचर, सारे गवर्नमेंट के रूल को फॉलो करने से आपकी कार बेस्ट नहीं बन जाएगी। जब तक आप उसका बिल्ड क्वालिटी जो है, मेटल क्वालिटी नहीं इंप्रूव करेंगे, तब तक कार बेस्ट नहीं होने वाली है। सो, मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे इसको सेफ्टी में थोड़ा इंप्रूव करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं लेना चाहिए आपको या नहीं लेना चाहिए। सो, क्विड एक अच्छा पैकेज है, आप इसको कंसीडर कर सकते हैं, बट अगर आप फिर भी कंफ्यूज हैं कि कौन सी लें हम, तो फिर आपको ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा एस्प्रेसो का और उसके बाद से क्विड का, दोनों का आपका कंपैरिजन जो है पूरा डिटेल कंपैरिजन आपको आई बटन में मैं लिंक दे देता हूं। और क्विड का ये स्पेसिफिक वीडियो है ही, एस्प्रेसो का भी मैंने स्पेसिफिक वीडियो बनाया हुआ है, आपको उसका भी लिंक आई बटन में देखने को मिल जाएगा। सो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप समझ गए होंगे कि आपको कौन सी वेरिएंट लेनी है, और अगर आपको क्विड भी लेनी है तो आप वन लीटर इंजन के साथ जाइए, जो कि आपके लिए बेस्ट रहेगी।
सो, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आप मुझे instagram पे भी फॉलो कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक देखने को मिल जाएगा। सो, हमेशा ट्रैफिक रूल्स फॉलो करिए, सेफ चलिए, मास्क लगाइए, सैनिटाइजर यूज कीजिए, पब्लिक प्लेस पे जाने से अवॉइड कीजिए। Thanks for watching the video.